अस्सलाम वालेकुम students, how are you all? Hope you are all good. तो स्टूडेंट्स आज हम स्टार्ट करेंगे unit number seven, time, page number one thirty nine. तो स्टूडेंट लास्ट लेक्चर्स में हमने टाइम के बारे में डिस्कस किया था, जिसमें हमने half past, quarter past and quarter to के बारे में रीड किया था। तो स्टूडेंट्स आज हम इन तीनों की एक्सरसाइज करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले फर्स्ट में है draw the minute hand in red and the hour hand in green. तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमने ड्रॉ करना है minute hand and hour hand, minute hand red colour में और आवर हैंड्स आपने ग्रीन कलर में ड्रॉ करना है according to the time given below. तो जो टाइम हमें नीचे दिया गया होगा उसके मुताबिक। तो स्टूडेंट्स यहाँ पे हमें सबसे फर्स्ट वॉच में क्वार्टर टू टेन दिया हुआ है, ठीक है, क्वार्टर टू टेन दिया हुआ है। क्वार्टर टू टेन मीन्स अभी टेन हुए नहीं है लेकिन होने वाले हैं, ठीक है। तो उसके लिए हमने क्या करना है कि नाइन और टेन के मिड में आवर एंड बनाएंगे और जो क्वार्टर टू होता है वो हमारे पास मिनट हैंड की नीडल नाइन पे होती है, ठीक है। तो सबसे पहले मिनट हैंड ड्रॉ कर लेते हैं जो कि ग्रीन कलर का होगा, सॉरी मिनट हैंड होगा रेड कलर का, ठीक है। तो सबसे पहले मिनट हैंड ड्रॉ कर लेते हैं जो कि रेड कलर का होगा, मिनट हैंड इन रेड। तो स्टूडेंट्स क्वार्टर टू के लिए हमने ये मिनट हैंड रेड कलर के, के लिए ड्रॉ कर लिया। उसके बाद स्टूडेंट्स हमने आवर हैंड ग्रीन कलर में ड्रॉ करना है, लेकिन टेन क्वार्टर टू टेन हो रहे हैं, इसका मतलब नाइन एंड टेन के मिड से थोड़ा, नाइन से नाइन के मिड से, नाइन और टेन के मिड से थोड़ा आगे की तरफ ये आवर, आवर हैंड होगा, ठीक है। जैसे अभी टेन हुए नहीं है, होने वाले हैं, तो हम one two and three fourth पे हम बना लेते हैं, ठीक है, आवर हैंड इस तरह, ठीक है। इसके बाद अब नेक्स्ट वॉच देखें क्वार्टर पास्ट। तो तो स्टूडेंट क्वार्टर पास्ट के लिए हमने यहाँ पे देखा था कि मिनट हैंड थ्री पे होता है और आवर हैंड सेवन और एट के मतलब मिड में होता है, किसी भी जो नंबर हमें दिया जाता है, ठीक है। जैसे क्वार्टर पास्ट फोर, तो क्वार्टर पास्ट फोर है तो हम सबसे पहले मिनट हैंड ड्रॉ करेंगे। क्वार्टर पास के लिए हमारे पास मिनट हैंड थ्री पे होता है तो रेड कलर का है तो हमने थ्री पे नीडल ड्रॉ कर देनी है। लेकिन याद रहे कि जो मिनट हैंड की मिनट हैंड होगा वो लॉन्ग होगा और आवर हैंड शॉर्ट होगा। तो क्वार्टर पास फोर के लिए है तो इसका मतलब अब हमारे पास फोर एंड फाइव के मिड में हमारे पास यहाँ पे क्वार्टर पास के लिए यहाँ पे राइट करेंगे हम, क्योंकि क्वार्टर पास्ट होता है नेक्स्ट नंबर की तरफ जा रहा है ना। क्वार्टर पास फोर के लिए हम फोर एंड फाइव के मिड में ड्रॉ कर देंगे आवर हैंड, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब नेक्स्ट देखें forty five minute past three, तो ये हमारे पास क्वार्टर टू टेन की तरह है ये है, जिसमें हमारे पास मिनट हैंड के लिए हम red pen red colour use करेंगे, ठीक है। Forty five minute past forty five minutes है ना, तो रेड नाइन पे हमने फोर्टी फाइव मिनट्स के लिए मिनट्स के लिए हमने रेड कलर से ड्रॉ कर लिया। मिनट पास सेवन, तो हमने यहाँ पे सेवन के पास आवर हैंड राइट कर लिया, लेकिन सेवन से सेवन और एट के मिड से थोड़ा थोड़ा सा आगे, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखें टू फोर्टी फाइव है, तो स्टूडेंट्स मिनट हैंड हम हमारा रेड से ही होगा। इसी तरह टू फोर्टी फाइव के लिए नाइन पे जाएगी नीडल हमारी मिनट के लिए, और टू एंड थ्री के मिड में, मिड से थोड़ा आगे थ्री की तरफ जा रही है ये नीडल, आवर हैंड बना देंगे, ठीक है। एम आवर हैंड स्मॉल होनी चाहिए और मिनट हैंड लॉन्ग होना चाहिए। इसके बाद क्वार्टर पास सिक्स है, तो स्टूडेंट क्वार्टर पास के लिए हमने थ्री, मतलब क्वार्टर पास के लिए हमने थ्री पे मिनट हैंड बनाना होता है, तो स्टूडेंट रेड कलर में हम मिनट हैंड बना लेंगे, ठीक है, थ्री पे। उसके बाद क्वार्टर पास सिक्स हो रहा है ना, तो इसका मतलब हम सिक्स और सेवन के मिड में हमने नीडल ड्रॉ कर देनी है, ठीक है, सिक्स के पास इस तरह। ये ये मिनट आवर हैंड हो गया, ठीक है। तो स्टूडेंट्स अब मैच करना है clock with the correct time, correct time के साथ हमने क्लॉक को मैच करना है। क्वार्टर टू सेवन, तो स्टूडेंट क्वार्टर टू सेवन कौन से हो रहे हैं, तो हमने ये देखने हैं। क्वार्टर टू सेवन ये टाइम हो रहा है, ठीक है, क्वार्टर टू सेवन, सेवन होने वाले हैं, ठीक है। तो ये हमने इसको इससे मैच कर दिया। और और student one forty five, one forty five, one forty five ये हो रहा है स्टूडेंट्स, तो हमने इसको इसके मैच साथ मैच कर लिया। Quarter to three, quarter to three के लिए मीन्स के थ्री होने वाले हैं, तो हम यहाँ पे राइट करेंगे।